हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ ज्योति और मेरे किचन में आपका स्वागत है।
आज हम बनाएंगे bhindi fry. इसको बनाना बहुत ही सिंपल है और ये बहुत टेस्टी भी बनती है। तो आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। और आज की मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं bhindi fry बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। bhindi fry बनाने के लिए मैंने लिए है अट्ठाईस सौ ग्राम भिंडी। भिंडी को पहले अच्छे से धोना है, फिर कपड़े से पोंछ के या फिर सुखा के लेना है, नहीं तो भिंडी पकाने के बाद भी चिपचिपी हो जाती है। तो भिंडी को अच्छे से सुखा के ले लीजिए। और फिर ये है एक बड़ा प्याज रफली कटा हुआ, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धना पाउडर, आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर, आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं, एक तिहाई छोटी चम्मच गरम मसाला, एक तिहाई छोटी चम्मच जीरा, नमक है स्वाद अनुसार, दो बड़े चम्मच तेल और छः सात लहसुन की कलियाँ। इसको भी हमें बारीक कट करके लेना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है, कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है तो उसमें डाल देंगे तेल और तेल के गर्म होते ही उसमें डाल देंगे जीरा। तो ये देखिए जीरा अच्छे से फूलने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ लहसुन और लहसुन को हम आधे मिनट तक फ्राई कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो ये देखिए लहसुन को मैंने आधे मिनट तक फ्राई कर लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये भिंडी, अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए भिंडी को काटने से पहले हमेशा धोने के बाद इसको अच्छे से कपड़े से पोंछ के लीजिए या फिर सुखा के ले लीजिए। अगर भिंडी में ज़रा भी पानी रहता है तो भिंडी चिपचिपी हो जाती है। यहाँ पे हमारी गैस की फ्लेम मीडियम है और मीडियम फ्लेम पे हम इसको बिना ढके तीन से चार मिनट तक कुक करेंगे। एक जैसा इसे चलाते रहना है। भिंडी को अगर शुरुआत में ही ढक के रख दिया तो ये पानी छोड़ने लगती है। तो ये देखिए तीन से चार मिनट तक मैंने इसको बिना ढके कुक किया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये लाल मिर्च पाउडर और ये आमचूर पाउडर, ये प्याज डाल देंगे और अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। शुरुआत में ही हम इसमें नमक और मसाले डाल देते हैं तो भिंडी पानी छोड़ना शुरू कर देती है, इसलिए नमक भी हम लास्ट में ही डाल देंगे। तो ये देखिए मसाले, प्याज और भिंडी अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हम इसको ढक के पकाएंगे तीन से चार मिनट तक। यहाँ पे भी हमें गैस की फ्लेम स्लो रखनी है और बीच में एक बार हिलाना भी है, नहीं तो भिंडी जल जाएगी। तो ये देखिए तीन चार मिनट हो गए हैं, इसका ढक्कन हटाते हैं, फिर से एक बार मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं भिंडी और भी सॉफ्ट दिखने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये कटा हुआ धनिया पत्ता, ये धना पाउडर, गरम मसाला, ये नमक स्वाद अनुसार। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शुरुआत में मैंने इसको मसाले डालने से पहले एक जैसा चलाते हुए पकाया था और फिर ढककर भी तीन से चार मिनट तक पकाया था।
तो बस और इसे एक से दो मिनट तक पकाना है ताकि मसालों का स्वाद जो है भिंडी में चला जाए। तो ये देखिए दो मिनट तक मैंने इसको एक जैसा चलाया था। तो अब हम चेक करते हैं भिंडी हमारी पक गई है कि नहीं। भिंडी अगर नाइफ से इजीली कट हो जाए तो समझ लेना भिंडी पक गई है। किसी किसी को भिंडी हल्की सी कच्ची पसंद आती है, तो मुझे भी वैसी ही पसंद है, तो मैंने थोड़ा सा इसको कच्चा रख दिया है। कच्चा मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भिंडी पसंद है तो इसको और एक से दो मिनट तक पकाइए। ये भिंडी तो तैयार हो गई है, ये देखिए। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो हमारी ये bhindi fry बिल्कुल तैयार है। ये किसी भी रोटी, पराठा, फुल्का के साथ बहुत टेस्टी लगती है। तो हमारी ये bhindi fry तैयार है, आप इसको घर पर ज़रूर बनाइए। और आज की मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video and please subscribe me.